Hello friends, welcome back to my channel. This is Ravi. आप देख रहे हैं Golden Bulls. आज ईयर का लास्ट trading सेशन था जो कि साइडवेज गया है। आज का दिन मार्केट में कुछ खास मूवमेंट हुआ नहीं है। तो अगर आप चैनल पे नए हो, <clears throat> पहली बार अगर ये वीडियो देख रहे हो तो ये मेरा चैनल है Golden Bulls नाम से, इसे आप सब्सक्राइब कर सकते हो, जहाँ पे हम डेली ananalysis वीडियो डालते हैं Nifty BankNifty की। और हम जब लाइव भी आते हैं तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अगर आप सब्सक्राइबर बनोगे तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। ये लाइव भी हम करते हैं, live streaming Nifty BankNifty के लेवल जो है हम लाइव मार्केट में भी प्रोवाइड करते हैं, जो कि टेलीग्राम पे भी हम देते हैं। तो ये मेरा टेलीग्राम चैनल है। ये राइट हैंड साइड में आपको जो QR code दिख रहा है, इसे आप स्कैन करके, मोबाइल से स्कैन करके आप इस चैनल से ज्वाइन कर सकते हो, टेलीग्राम चैनल को। ये कल का ananalysis वीडियो था, इसमें भी मैंने कल इम्पोर्टेंट लेवल प्रोवाइड किए थे, जो कि आज बहुत ही अच्छे तरीके से काम में आए हैं। तो चलिए पहले Nifty का ananalysis कर लेते हैं। Nifty अगर देखेंगे, पहले मंथली कैंडल देख लेते हैं। मंथली कैंडल जो है मार्केट ने बहुत ही बढ़िया शानदार तरीके से क्लोजिंग दिया है, जो कि एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल मानी जाएगी। और वीकली में अगर देखेंगे, अब मंथली में अगर पहले मंथली का सपोर्ट एक बार देख लेते हैं क्या बन रहा है मार्केट का। तो Nifty में अगर देखेंगे सपोर्ट जो है 22,230 का एक वीकली सपोर्ट मार्केट के पास है अभी, मंथली सॉरी। और वीकली में अगर देखेंगे कैंडल भी डिस्कस कर लेते हैं कैसे बनी है और लेवल भी कौन सा सपोर्ट होने वाला है मार्केट के पास। तो अगर देखेंगे वीकली का, अगर देखेंगे तो वीकली में भी काफ़ी अच्छा <clears throat> market ने क्लोजिंग दिया है। यहाँ पे बैक टू बैक रैली देने के बाद में यहाँ पे एक डोजी कैंडल बनाया, जिसका ब्रेकआउट होने के बाद में मार्केट ने अच्छी खासी अप मूव दिखाई है, जो कि हमें 22,000 तक लेके जा सकती है। जो मैंने पिछले वाले ananalysis वीडियो है उसमें भी मार्क कर कर रखा हुआ है कि 22,000 हमें देखने मिल सकता है। और चलिए अभी देखते हैं डेली में क्या बन रहा है सिनेरियो। अभी अगर डेली में देखेंगे, वीकली और मंथली में अगर देखेंगे तो काफ़ी हमें बुलिश स्ट्रॉन्ग कैंडल क्लोजिंग मिला है। लेकिन डेली में थोड़ा सा यहाँ पे डाउट लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे एक डोजी फॉर्म हुआ है। अब अगर डोजी फॉर्म हुआ है तो एक डोजी साइन होता है एक रिवर्सल का। अगर यहाँ पे देखेंगे प्रीवियसली जब भी कभी डोजी बना है तो मार्केट ने एक करेक्शन किया है। यहाँ पे भी देखेंगे, यहाँ पे भी एक इसे भी हम एक रिवर्सल कैंडल ही बोलेंगे। यहाँ पे भी अगर देखेंगे बैक टू बैक दो ग्रीन कैंडल के बाद में ये डोजी बना है, मार्केट ने यहाँ से करेक्ट किया है। उसके सेकंड डे में एक काफ़ी अच्छी बेरिश कैंडल मार्केट ने फॉर्म की है। और यहाँ पे अगर देखेंगे डेली में तो 5 दिन से लगातार मार्केट ने बुल रन दिखाया है। अब जाके यहाँ पे एक डोजी फॉर्म हुआ है, तो यहाँ से एक रिवर्सल या करेक्शन हल्का सा हो सकता है। तो मार्केट के पास अगर सपोर्ट है तो ये वाला जो रीजन है 21,500 से लेके 21,600, ये एक सपोर्ट रीजन होने वाला है मार्केट के पास डेली में। तो अगर मार्केट करेक्ट भी होता है तो एक पुट साइड के लिए एक स्कैल्पिंग बोल सकते हो आप, intraday में अगर करना है तो लेवल रहेगा 21,600, यहाँ तक के टारगेट आप प्रेडिक्ट कर सकते हो डेली में भी अगर देखेंगे तो। अभी चलिए 15 मिनट्स में देख लेते हैं trading सेटअप हमारा क्या बनेगा intraday के लिए। तो हमने लेवल्स कल ही लेवल्स तो हमारे पास पहले से ही है, मैंने मार्क करके रखे हुए हैं। अभी अगर देखेंगे 15 मिनट में भी एक बहुत ही अच्छा पैटर्न मुझे मिला है, जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार।
फ्राय करते का सॉस सेपरेट बनवला, ते फक्त फ्राय करतात,
देखिए इंपॉर्टेंट लेवल जो है ना मैंने मार्क किया हुआ है, ये मैं आपको पहले बता देता हूँ, फिर मैं वो पैटर्न भी दिखा देता हूँ आपको।
काही काही काय करत्या, कटोरी घेत्या, लसूण टाकीत्या, मीठ टाकीत्या, कांदा टाकीत्या आणि रोल घेत्या, ऑरिगॅनो टाकीत्या, थोडी चिली फ्लेक्स टाकीत्या आणि मग असा ऑइल राहतो ना, तो ऑइल पास्ता याच्यात टाकीत्या आणि फ्राय करून घेत्या आणि ते साईडला काढून घेत्या.
ये अगर देखेंगे आप एक बुल रन के बाद में मार्केट एक लगभग 21,800 से लेके 21,680 या 670,
आणि मग ते पास्ता सॉस जे राहतो तो सॉस पास्ता sauce तो सेपरेट बनवित्या आणि मग त्याच्यामध्ये टाकीत्या.
130 पॉइंट के रेंज में मार्केट trade कर रहा है 2 दिन से। कल और परसों से अगर देखेंगे तो ये एक ये रेंज में trade कर रहा है।
ते काय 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 करत्या, ते पहिले हे करून घेत्या, त्याचं सॉस
तो सिंपल ananalysis होने वाला है intraday के लिए। ये 800 के ऊपर हम बुलिश trade बनाएंगे, कॉल लॉन्ग करेंगे और 670 के नीचे हम पुट साइड में पोजीशन बना सकते हैं।
कांदा आहे ते उकळ पीठ टाकलं का ते कांदा
तो बड़ा टारगेट डाउन साइड का अभी फ़िलहाल तो मत रखना क्योंकि मार्केट बुलिश है। हाँ, हो सकता है करेक्शन आए तो डेली में ओपनिंग के ऊपर ही डिपेंड करेगा कि कहाँ तक कैसे मार्केट ओपन हो रहा है। तो हमें बेरिश पोजीशन अगर पुट साइड में बनानी है तो 21,670 के नीचे हम पुट साइड के लिए, मतलब ये जो डे हाई है और ये आज का जो डे लो है, इसके नीचे अगर मार्केट निकलता है तो एक फास्ट मूवमेंट हमें मिल सकता है 21,600। ये हमारा पहला वाला रहेगा, 70 पॉइंट्स का एक स्कैल्प रहेगा। अगर यहाँ पे मार्केट ये लेवल को भी ब्रेक कर देता है तो नीचे की टारगेट हमें 21,535 और नेक्स्ट टारगेट 21,400 एंड 500 ही बोलिए इसको, 21,500। और नीचे जो है ये वाला गैप रीजन जो बचा हुआ है अभी तक फिल होना 21,450, ये वाले नीचे के, ये वाले टारगेट नीचे के लिए हो सकते हैं। बुलिश के लिए हमें 21,800 के लिए ही पोजीशन बनानी है। अगर आपको छोटा सा स्कैल्प, अगर मार्केट अगर यहाँ पे फ्लैट ओपन होता है इसी लेवल के, इसी रीजन के पास, तो इस ये वाला एक स्कैल्प trade हो सकता है जो कि इस हाई के ऊपर निकलेगा। 21,760 के ऊपर एक स्कैल्प बनेगा जो कि आपको लेके जाएगा 21,800 तक। ये वाला एक छोटा सा स्कैल्प हो सकता है यहाँ से मार्केट अगर फ्लैट ओपन होता है तो। अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होता है सीधे ही इस ये वाला जो 27 दिसंबर का जो हाई है इसके ही आसपास ही अगर ओपन होता है और इसके नीचे निकलने लगता है तो आपको डाउन साइड के टारगेट डिस्कस अपने हो चुके हैं। और अगर गैप अप होता है और 21,800 सीधे ही यहाँ पे गैप अप होता है तो फर्दर टारगेट हम 21,894 या 900 पकड़ के चलिए। और बाकी तो अपना ये वाला फाइनल टारगेट तो आना अभी बाकी है 22,000 का। ये लग रहा है जैसे कि मतलब आना ये नेक्स्ट जो वीक है उसमें आएगा, जो हमारा 2024 का जो फर्स्ट डे रहेगा उस वीक में शायद ये वाला 22,000 का टारगेट आ सकता है अगर बुल रन मार्केट कंटिन्यू रखना चाहता है तो। और 22,000 जो है साइकोलॉजिकल नंबर है, तो यहाँ से मार्केट एक बार करेक्ट हो सकता है। तो देखना इंटरेस्टिंग रहेगा कि मार्केट कहाँ पे ओपन होता है और बुल रन कंटिन्यू रहता है कि नहीं, या फिर बियर्स की वापसी हो रही है, शायद हो सकती है नेक्स्ट मंथ में एक लग रहा है, क्योंकि ये जो अप मूव जो आया है बिना करेक्शन के आया है। हाँ, अगर यहाँ पे मार्केट कंटिन्यू और एक दो दिन साइडवेज जाके फिर ब्रेकआउट देगा तो फिर 22,000 के ऊपर भी मार्केट जा सकता है। अभी अगर पैटर्न की हम बात करेंगे तो ये जो है हमें एक पोल एंड फ्लैग के जैसा एक पैटर्न मुझे दिख रहा है। ये जो है एक ड्रॉ कर लेता हूँ पहले। ये फ्लैग है जो कि फ्लैट फ्लैग बना हुआ है और ये एक पोल दिख रहा है, लेकिन ये जो है ना पोल बिल्कुल ही अगर देखेंगे स्टिप, एकदम स्टिप मार्केट ने ये किया हुआ है, अप मूव दिया है यहाँ पे। मैग्नेट बंद कर देता हूँ। ये जो है एकदम बढ़िया तरीके से मार्केट एक चैनल रेंज में चल रहा था। ये वाला चैनल है, ये चैनल फॉर्मेशन हुआ है मार्केट का। ये यहाँ तक मार्केट ने अब रैली दिया है। अब यहाँ पे साइडवेज फेज देख सकते हैं हम, एक साइडवेज फेज बन रहा है यहाँ पे। ये जितना टाइम स्पेंड करेगा उसके बाद में अगर ब्रेकआउट देगा तो काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट होगा हमारे लिए। तो ये पैटर्न मुझे एक लग रहा है और ये एक मार्केट बिल्कुल 70 पॉइंट की रेंज में घूम रहा है 2 दिन से, तो ये ज़्यादा अच्छा है कि जितना टाइम अगर स्पेंड करेगा यहाँ पे, हाँ, ये हो सकता है कि ये डाउन साइड भी ब्रेक डाउन करे या तो ब्रेकआउट भी कर सकता है। ये दोनों पॉसिबिलिटीज़ हमें दिख रही है। जैसे कि ये वाला जो अप मूव आया है तो उसका करेक्शन अभी पेंडिंग है, तो उस हिसाब से मार्केट नीचे भी जा सकता है और यहाँ से ऊपर भी रैली कंटिन्यू कर सकता है। तो ये देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। तो ये था nifty का ananalysis वीकली और डेली और intraday के लिए नेक्स्ट वीक के लिए। चलिए bank nifty भी एक बार देख लेते हैं, bank nifty में कैसा फॉर्मेशन है।
बॉईल करायचं
तो bank nifty का पहले मंथली कैंडल हम देख लेते हैं। तो bank nifty में भी अगर देखेंगे तो काफ़ी अच्छा यहाँ पे करेक्शन करने के बाद, यहाँ पे करेक्शन करने के बाद मार्केट ने काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्ग मंथली कैंडल हमें क्लोजिंग मिला है, जो कि 48,292 के आसपास क्लोजिंग मिला है। वीकली में भी अगर देखेंगे तो nifty के कंपैरिजन में bank nifty का जो कैंडल है वो काफ़ी अच्छा दिख रहा है बुलिश। जैसा nifty में डोजी बना है तो bank nifty में अच्छा क्लोजिंग हमें वीकली में भी मिला है। ये भी काफ़ी अच्छा एक पॉज कैंडल के बाद में हमें क्लोजिंग अच्छा मिला है bank nifty में। अगर डेली में अगर देखेंगे bank nifty के अगर सपोर्ट अगर हमें देखना है तो डेली सपोर्ट जो है मार्केट के पास 48,000 का सपोर्ट बनेगा। ये वाला जो आज यहाँ पे 48,093 से मार्केट ने बाउंस किया है, यहाँ पे सपोर्ट लेके 91 से 91 48,091, ये एक अभी सपोर्ट मार्केट के लिए है डेली में। तो मार्केट अभी कहाँ पे ओपन होगा उसके ऊपर काफ़ी डिपेंड होगा, लेकिन जहाँ तक दिख रहा है bank nifty भी बुलिश दिख रहा है, लेकिन nifty थोड़ा सा डेली कैंडल क्लोजिंग के हिसाब से थोड़ा सा वीक दिख रहा है कंपेयर टू bank nifty. तो चलिए 15 मिनट में एक बार देख लेते हैं यहाँ पे कौन से लेवल होने वाले हैं intraday के लिए हमारे लिए। तो bank nifty में अगर देखेंगे आज तो nifty कंटिन्यूस होल्ड कर रहा था, ऊपर जा रहा था, लेकिन bank nifty ने शुरू से ही एक डाउन मूव दिखाया था। तो इसके भी मैंने लेवल मार्क करके रखे हुए हैं जो मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। जैसे nifty है एक रेंज में trade कर रहा है, तो bank nifty ने रेंज को ब्रेक किया है नीचे की साइड में।
तिला काय करायचं पेपर पावडर.
तो bank Nifty just minute, तो अगर देखेंगे यहाँ पे, तो अगर 15 मिनट में देखेंगे, ये हमने कल ही डिस्कस किया था कि अगर मार्केट ये वाला लो ब्रेक करता है तो इसके नीचे हमें 200 तक एक टारगेट देखने मिल सकता है। कल के ananalysis वीडियो में मैंने ये लेवल्स मार्किंग किए थे और यहाँ पे भी मैंने एक क्लियरली बोला था कि अगर मार्केट इस लेवल के नीचे निकलता है, यहाँ पे फ्लैट ओपन होके अगर निकलता है, ये डे लो के नीचे निकलता है, तो 200 पॉइंट का हमें एक टारगेट देखने मिल सकता है, जो कि 48,200 मार्केट आ सकता है। तो ये वाला एक trade हमें मिला था और यहाँ से मार्केट ने उससे भी नीचे जाके एक बार ये वाला लो लगाया था, जो कि 48,991 जो लेवल है, ये वाला एक लो लगाया था। उसके बाद में मार्केट ने बाउंस किया है और अपने आप को होल्ड करने की कोशिश कर रहा है। हालांकि जो ओपनिंग प्राइस है उसके नीचे क्लोजिंग दिया है मार्केट ने, तो अभी तक बुलिश नहीं है मार्केट जो अगला trading सेशन है उसके लिए। तो अगर bank nifty में हमें बुलिश पोजीशन बनाना है तो एक छोटा सा अगर यहाँ पे फ्लैट ओपन होता है मार्केट और इस हाई को अगर निकलता है, जो ये स्विंग हाई है 48,380 का ही जो हाई है, ये वाला हाई अगर निकालेगा तो 48,500 तक एक हमें trade मिल सकता है अपर साइड के लिए, अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है तो। अगर फ्लैट ओपन होके नीचे निकलने की कोशिश करेगा तो नीचे की साइड जो है 48,000 के बाद में हम एक शॉर्ट अपॉर्चुनिटी बना सकते हैं, मिल सकती है हमें। तो 48,000 एक साइकोलॉजिकल नंबर होने वाला है, उसके नीचे ही हम बेरिश पोजीशन बना सकते हैं। तो हमें नेक्स्ट टारगेट जो है 200 पॉइंट का ये मिल सकता है 47,819 या 47,800 का ये वाला एक टारगेट रहेगा। उसके बाद अगर देखेंगे ये वाले टेस्ट तो हो चुके हैं, ये वाले लेवल जो है ये टेस्ट हो चुके हैं एक बार, ये 47,590 का इसे मार्क कर देता हूँ यहाँ पे, ये मैंने मार्किंग किया हुआ था एक्चुअली। ये वाला टारगेट हमें मिल सकता है जो कि है 47,587। ये नीचे के साइड के टारगेट हो सकते हैं और ये फर्दर टारगेट जो भी है हमने मार्क करके रखी हुई है, ये अभी थोड़े से पीछे चल रहे हैं यहाँ पे। क्लियरली जो अगर देखेंगे 47,450 ये वाले, ये भी टारगेट हमें देखने मिल सकते हैं अगर मार्केट बियर्स के कंट्रोल में आता है तो। और अगर मार्केट को हमें लॉन्ग करना है तो ये वाला हमारा एक लेवल होने वाला है, जो कि ये वाला है, ये जो स्विंग हाई है ये वाला हमारा टारगेट होने वाला है फर्स्ट, जो कि मैं इसमें प्राइस लेवल लगा देता हूँ। इसके ऊपर लॉन्ग कर सकते हो, एक छोटा सा स्कैल्प इस वाले लेवल तक कर सकते हो आप। उसके बाद में 48,360 70 के ऊपर ही आप एक लॉन्ग पोजीशन बना सकते हैं, जो कि आपको 48,500 तक लेके जाएगा। और 500 के ऊपर अगर निकलता है तो हमें ये वाला डे हाई जो है यहाँ तक हमें टारगेट मिल सकता है, जो कि है 48,650 का। उसके बाद में 48,733 ये वाला एक टारगेट हमें दे, अगर मार्केट फ्लैट ओपन होके ऊपर निकलता है तो। अगर मार्केट इस रीजन के ऊपर गैप अप खुलता है, जो कि 48,600 के ऊपर अगर खुलता है तो 48,733 ये फर्स्ट टारगेट होने वाला है। उसके बाद में 48,914 ये टारगेट होने वाला है। और फर्दर जो वीकली टारगेट है ये वाला 49,278 ये वाला टारगेट मैंने पिछले वाले ananalysis वीडियो में भी दिया हुआ है। तो देखते हैं अभी मार्केट कैसे ओपन होता है, क्योंकि ये वाला जो टारगेट है, ये मैंने ये जो पैटर्न है हेड एंड शोल्डर का जो पैटर्न फॉर्म हुआ है उसका जो टारगेट निकल के आ रहा है, तो ये वाला मैंने टारगेट निकाला हुआ है जो कि है 49,278। तो नेक्स्ट मंथ में देखते हैं बियर्स की वापसी होती है या मार्केट बुल्स के कंट्रोल में ही रहता है, ये देखना इंटरेस्टिंग रहेगा, क्योंकि मार्केट में जो करेक्शन अभी आना चाहिए nifty में बेसिक मोस्टली, तो वो अभी तक आया नहीं है। तो सब लोग लॉन्ग अगर करेंगे तो पोजीशन साइज़ जो है थोड़ा देख के, प्राइस एक्शन देख के ही हमें पोजीशन बनानी है। तो ये था Nifty BankNifty दोनों इंडाइसिस का नेक्स्ट नया ईयर जो है 2024 इसका ananalysis. तो सबको एडवांस में हैप्पी न्यू ईयर। अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देना फ्रेंड्स। आज के लिए इतना ही, thank you.